हाय दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं बल्लारपुर इंडस्ट्री लिमिटेड के ऊपर। दोस्तों, ये शेयर जो है पिछले एक महीने में डबल हो चुका है। क्या दोस्तों ये जो तेज़ी है आगे भी रहने वाला है या फिर ये स्टॉक में अभी गिरावट देखने को मिल सकता है? आज के वीडियो में दोस्तों ये स्टॉक की फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे और उसके साथ इनका बिजनेस मॉडल को भी समझेंगे। क्या स्टॉक आगे आने वाले दिनों में मल्टीबैगर रिटर्न दे सकता है या फिर ऑपरेटर इसमें रिटेल इन्वेस्टर को फंसाने के लिए कोई गेम खेल रहा है? आज के वीडियो में सब कुछ देखेंगे दोस्तों। और दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आप लोगों को इस शेयर के रिलेटेड सब कुछ समझ में आए। सबसे पहले दोस्तों ये शेयर के रिटर्न की बात करें, पिछले एक महीने में ये शेयर डबल हो चुका है, 100% का रिटर्न बना के दे चुका है, जो कि स्टॉक अभी 2.70 पे ट्रेड कर रहा है। और बात करें पिछले छः महीने की, पिछले छः महीने में भी 63% रिटर्न है। और पिछले एक साल की बात करें, पिछले एक साल में भी 116% का रिटर्न है। और पिछले पाँच साल की बात करें, पिछले पाँच साल में 82% का नेगेटिव रिटर्न है। दोस्तों यहाँ पर देखोगे इनके चार्ट के ऊपर 2017 से लेकर 2008 तक ये स्टॉक जो है ट्वेंटी रुपीज़ के आसपास ट्रेड कर रहा था, लेकिन उसके बाद ये स्टॉक में जो डाउनफॉल आया है, ये स्टॉक उसके बाद एक रुपये तक आ चुका था, लेकिन इसी साल के अंदर ये स्टॉक में एक बहुत ही अच्छा तेजी देखने को मिल रहा है। और दोस्तों ऑल टाइम हाई पे चलोगे, ऑल टाइम हाई पे भी अभी भी स्टॉक नेगेटिव में है। यहाँ पे देख सकते हो 52% का नेगेटिव रिटर्न है। यहाँ पर देखोगे दोस्तों 2008 से लेकर 2011 तक स्टॉक में फोर्टी रुपीज़ तक तेजी था, जो कि उसके बाद जो गिरावट हुआ है, यानी कि 2020 से लेकर 2021 तक ये स्टॉक जो है वन रुपीज़ के आसपास चला गया था। उसके बाद ये स्टॉक में अभी के लिए एक तेज़ी देखने को मिल रहा है, जो कि दोस्तों ये तेज़ी जो है और कितना होगा आगे के वीडियो में हम बताने वाले हैं, वीडियो पे बने रहिए। और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा रिमाइंडर देना चाहूँगा, अगर इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल का आइकन प्रेस करके ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि आप लोगों को रेगुलर बेसिस में ऐसे ही जानकारी वाला वीडियो मिलते रहें। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले शेयर के बारे में बात करें। ये शेयर जो है राइटिंग पेपर और प्रिंटिंग पेपर का मैन्युफैक्चरिंग करती है और उसके साथ ये पेपर का सेलिंग भी करती है। और दोस्तों डिटेल्स में समझने के लिए इनके वेबसाइट पर चले। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो इंडिया के अंदर एक कंपनी जो है लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर है प्रिंटिंग पेपर और राइटिंग पेपर का। और दोस्तों यहाँ पर इनके सब्सिडरी कंपनी देख सकते हो, Ballarpur international graphic paper company और एक होल्डिंग बीवी कंपनी और एक built graphic paper products limited और एक है शोभा फॉरेस्ट इंडस्ट्री और एक है Malaysia largest pulp and paper company. और दोस्तों इंडिया के अंदर इनके टोटल सिक्स मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है। और दोस्तों इनका जो 350 रिटेल डिस्ट्रीब्यूटर है और 270 लोकेशन पे इनका डिस्ट्रीब्यूशन है। और दोस्तों यहाँ पर कंपनी का कुछ बिजनेस सेगमेंट देख सकते हो, अनकोटेड हाई ब्राइट पेपर और एक है बिजनेस स्टेशनरी और एक है कॉपी पेपर और एक है स्पेशलिटी एंड फाइन पेपर, ये सब इनका बिजनेस सेगमेंट है दोस्तों। तो दोस्तों आगे बढ़े, शेयर की टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें 349 करोड़ की कंपनी है। और बात करें 52 वीक के हाई लो की, 52 वीक में एक रुपीज़ से शुरू कर थ्री रुपीज़ तक तेजी लगा चुका है। और कंपनी का R O C two point seven nine percent में अवेलेबल है और बुक वैल्यू यहाँ पर माइनस में है, माइनस सेवन पॉइंट फोर फाइव है।
और दोस्तों कंपनी से रिलेटेड जो अच्छी बातें हैं प्लस में यहाँ पर देख सकते हो कंपनी है जो रिड्यूस्ड डेट, सिर्फ यही एक एकला पॉइंट है कंपनी से रिलेटेड जो अच्छी बातें हैं। और दोस्तों कंपनी से रिलेटेड जो नेगेटिव बातें हैं यहाँ पर देख सकते हो, जो कि यहाँ पर कंपनी से रिलेटेड जो नेगेटिव बातें हैं वो बहुत सारे हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कंपनी है जो लो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो और एक कंपनी है जो delivered a poor sales growth of 5.80 over past five years और एक promoter holding is low 2.67% और एक contingent liability of 3202 crore और एक promoter have pledge 96.18% of their holding और एक promoter holding is decreased over last three years. यहाँ पर दोस्तों ये जो पॉइंट है आगे आप लोगों को बताने वाले हैं। और दोस्तों कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट को देखोगे, कंपनी जो है क्वार्टरली रिजल्ट पे यहाँ पर बहुत ही बड़ा बड़ा लॉस कर रही है। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो कंपनी जो है लगातार इनमें बहुत बड़ा बड़ा लॉस देखने को मिल रहा है, जो कि यहाँ पर देख सकते हो इसी क्वार्टर का जो लॉस था 649 करोड़ था। लेकिन दोस्तों अच्छी बात यही है कि यहाँ पर इनका जो सेल्स है लगातार इंक्रीजमेंट हो रहा है, जो कि उसके सामने इनका जो एक्सपेंसेस होता है बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में हो जाता है। इसीलिए दोस्तों इनका लॉस भी बहुत ही बड़ी अमाउंट में होता है। और दोस्तों कंपनी की ईयरली प्रॉफिट में देखोगे, ईयरली स्टेटस में भी यहाँ पर देख सकते हो स्टॉक जो है यहाँ पर भी बहुत बड़ा लॉस कर रही है और इनका जो लॉस है लगातार इंक्रीजमेंट हो रहा है। और यहाँ पर दोस्तों कंपनी का जो सेल्स है बहुत ही अच्छी अमाउंट में हो रहा है। इसी साल का जो सेल्स था three thousand six hundred forty three crore था और उसके सामने जो लॉस था 931 करोड़ था। और दोस्तों स्टॉक का प्राइस सी ए देख सकते हो पिछले दस साल में माइनस एटीन परसेंट है और पिछले पाँच साल में माइनस थर्टीन परसेंट है और पिछले तीन साल में माइनस ट्वेंटी वन परसेंट है, जो कि दोस्तों लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक तो बहुत ही ख़राब है। लेकिन एक साल में देखोगे, एक साल में 100 परसेंट का प्राइस सी एच जी आर है। और कंपाउंड सेल्स ग्रोथ भी देखोगे 10 साल, 5 साल, 3 साल में अभी भी नेगेटिव में है। और दोस्तों कंपनी की बैलेंस शीट को चेक करें, कंपनी के बैलेंस शीट पर बहुत ही बड़ा नेगेटिव पॉइंट आप लोगों को देखने को मिल जाएगा, जो कि कंपनी के पास जो बोरिंग मनी है six thousand sixty four crore है और उसके सामने रिजर्व मनी जो है one thousand two hundred twenty two crore है। लेकिन वो जो रिजर्व मनी है वो भी नेगेटिव में है। तो दोस्तों बैलेंस शीट पर देखोगे बहुत बड़ा अमाउंट में इनके ऊपर बोरिंग मनी है और रिजर्व मनी भी माइनस में चल रहा है, जो कि दोस्तों ये पैरामीटर में कंपनी बहुत ही बड़ा नेगेटिव में चल रहा है। और आगे दोस्तों शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें, शेयर होल्डिंग पैटर्न पे दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो प्रमोटर के पास जो स्टेक है अभी फिलहाल two point six eight percent का स्टेक है, जो कि दोस्तों यहाँ पर सितंबर 2018 के रिकॉर्ड को देखोगे यहाँ पर सितंबर 2018 को प्रमोटर के पास 25 परसेंट की स्टेक था, जो कि लगातार डिक्रीजमेंट होते होते अभी फिलहाल two point six eight percent की स्टेक हो चुका है। और दोस्तों एफ I I के देखोगे पहले एफ I I वाले इसमें बहुत ही अस्सी परसेंटेज में स्टेक ले रखा था, लेकिन अभी फिलहाल जो स्टेक है पॉइंट सिक्स थ्री परसेंट की स्टेक है, जो कि एफ I I वाले लगभग इसमें सारे स्टेक को बेच दी है। और आगे डी I I को देखोगे यहाँ पर डी I I भी अपने स्टेक को लगातार डिक्रीजमेंट कर रहे हैं। यहाँ पर डी I I के पास अभी जो स्टेक है ट्वेंटी नाइन परसेंट की स्टेक है। लेकिन दोस्तों सबसे इंटरेस्टिंग पॉइंट यहाँ पर यही है कि पब्लिक जो है वो अपने स्टेक को लगातार इंक्रीजमेंट कर रहे हैं, जो कि दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को क्लियर कट समझ में आ रहा होगा।
ये स्टॉक में जो है एक बहुत बड़ा गेम चल रहा है ऑपरेटर की तरफ़ से, क्योंकि ये कंपनी के अंदर प्रमोटर जो है वो ना के बराबर है और एफआईआई भी ना के बराबर है और डीआईआई जो है अपने स्टेक को लगातार डिक्रीजमेंट कर रहे हैं, ये शेयर से बाहर निकल रहे हैं। और दोस्तों यहाँ पर जो फंस रहे हैं, यहाँ पे देख सकते हो पब्लिक फंस रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर बहुत ही बड़ा गलती कर रहे हैं, लगातार ये स्टॉक में अपर सर्किट में चल रहा है और ऐसे अपर सर्किट में सबसे ज़्यादा जो इंटरेस्ट दिखाता है वो है रिटेल इन्वेस्टर। रिटेल इन्वेस्टर को ऐसे स्टॉक बहुत ही पसंद होते हैं और रिटेल इन्वेस्टर जो है वो स्टॉक को ढूंढ ढूंढ कर आकर घुस जाते हैं और वहाँ के फंस के रह जाते हैं, फिर बाद में स्टॉक मार्केट को गालियाँ देते हैं। यहाँ पर दोस्तों देखोगे सितंबर 2018 को प्रमोटर के पास 25 परसेंट स्टेक था और एफआईआई भी और डीआईआई भी अच्छे परसेंटेज में स्टेक ले रखे थे और पब्लिक इसमें 35 परसेंट की स्टेक ले रखे थे, जो कि दोस्तों यहाँ पर देखोगे धीरे धीरे पब्लिक इसमें बढ़ते गए और और प्रमोटर और एफआईआई अपने माल बेचते गए। धीरे धीरे प्रमोटर और एफआईआई निकल गए, लेकिन यहाँ पर पब्लिक जो है फंस के रह गए, जो कि दोस्तों अगर ये स्टॉक आगे आने वाले दिनों में और ऊपर जाता है तो आगे का जो क्वार्टर रहेगा तो यहाँ पर आप लोग आके चेक करना दोस्तों, ये जो पब्लिक के पास अभी सिक्सटी सेवन परसेंट की स्टेक है वो बढ़कर लगभग एट्टी परसेंट तक हो चुका होगा। और दोस्तों और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर देख सकते हो, प्रमोटर के पास जो स्टेक है अभी फिलहाल two point six eight percent की स्टेक है और उसमें से नाइन्टी सिक्स परसेंट स्टेक जो है वो भी प्लेज में है। यहाँ पर देख सकते हो पिछले सितंबर 2020 से ये स्टेक जो है वो भी प्लेज में पड़ा हुआ है। तो ओवरऑल बात करें दोस्तों, ये कंपनी जो है फंडामेंटली बहुत ही खराब है और ऐसे में ये शेयर जो है लगातार अपर सर्किट में चल रहा है। ये सिर्फ एक ऑपरेटर का बड़ा गेम चल रहा है, ये सिर्फ ही रिटेल इन्वेस्टर को फंसाने के लिए ऐसा गंदा खेल रच रहा है। इसलिए दोस्तों मेरे ख्याल से इस स्टॉक से जितना दूरी बनाए रखोगे तो आपका ही फायदा होगा। लॉन्ग टर्म के लिए तो इस स्टॉक के बारे में सोचना ही मत। अगर शॉर्ट टर्म में इसमें एंट्री ले पाते हो तो फिर छोटा मोटा इन्वेस्ट इसमें कर सकते हो, लेकिन लॉन्ग टर्म के बारे में सोचना भी मत दोस्तों। ये स्टॉक जो है आप लोगों को बुरी तरीके से फंसाने वाला है, क्योंकि दोस्तों आप लोगों को मैं बता दूं अभी का जो टाइम है सब कुछ जो है अभी डिजिटलाइजेशन हो रहा है। अभी फिलहाल सारे के सारे काम जो है ऑनलाइन हो गया है। इसलिए दोस्तों पहले जो पेपर का डिमांड था वो धीरे धीरे कम हो रहा है, तो ऐसे में ये पेपर सेक्टर के ऊपर बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ने वाला है। तो इसलिए दोस्तों ये स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए टोटली अवॉइड करें। और दोस्तों ये शेयर के बारे में मुझे जो सही लगा मैं बताया, और आपको ये एनालिसिस कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं दोस्तों और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।